दोस्तों नमस्कार, हाजिर है एक बार फिर से आज की बड़ी और ताजा खबरों के साथ। बस आपसे निवेदन है, कृपया वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और घंटी बटन जरूर दबा दें। वहीं पहली बड़ी खबर, प्रियंका गांधी ने जारी किया Congress का घोषणा पत्र, मात्र 10 दिनों में किसानों का पूरा कर्जा होगा माफ, बिजली बिल भी आधा करने का किया वादा। ये आपको बता दें कि यूपी में पहले चरण की वोटिंग में अब सिर्फ कुछ घंटे बचे हैं। पश्चिमी यूपी के ग्यारह जिलों की अट्ठावन सीटों पर वोटिंग है, लेकिन इससे पहले ही लखनऊ की दौड़ ने एक और दिलचस्प मोड़ ले लिया है। अब लड़ाई लोकप्रिय नारों से मुफ्त वाले वादों पर आ गई है। आपको बता दें कि bjp और samajvaadi party ने अपने अपने घोषणा पत्र में मुफ्त वाले वादों की झड़ी लगा दी है, तो वहीं आज Congress ने भी नहले पर दहला जड़ने की कोशिश की। Congress नेता प्रियंका गांधी ने लखनऊ में उन्नति विधान के नाम से Congress का घोषणा पत्र जारी किया है। आपको बता दें कि प्रियंका गांधी ने कहा कि हमने डेढ़ साल से कोशिश की कि यूपी के कोने कोने में जाएं, लोगों से चर्चा करें। bjp पर तंज कसते हुए उन्होंने कहा कि दूसरी पार्टी की तरह हमने अन्य पार्टी के सुझाव अपने घोषणा पत्र में नहीं डाले हैं। हमने संघर्ष किया है, लेकिन जनता के संघर्ष के मुकाबले हमने कुछ भी नहीं किया। Congress नेता प्रियंका गांधी ने वादा किया है कि सरकार बनने पर 10 दिन में किसानों का पूरा कर्जा माफ कर देंगे। उन्होंने दावा किया है कि छत्तीसगढ़ में शपथ लेने के तीन घंटे में कर्ज माफ किया था। पच्चीस सौ रुपए प्रति क्विंटल में गेहूं और धान खरीदेंगे, चार सौ रुपए प्रति क्विंटल में गन्ना खरीदेंगे और बिजली बिल आधा कर देंगे। कोरोना काल में जो आर्थिक रूप से प्रभावित हैं उनको पच्चीस पच्चीस हजार रुपए की मदद करेंगे। प्रियंका गांधी ने कहा कि 20 लाख रोजगार के लिए पूरा खाका तैयार है। 12 लाख जो पद bjp ने खाली छोड़ दिए हैं उनको भी भरा जाएगा। उसके अलावा 8 लाख रोजगार पैदा करेंगे। सरकारी नौकरी में महिलाओं को आरक्षण देंगे और 10 लाख तक इलाज बिल्कुल फ्री में देंगे। उन्होंने कहा कि आवारा पशु की समस्याओं को दूर करेंगे और प्रभावितों को तीन तीन हजार रुपए की मदद देंगे। गोधन न्याय योजना में दो रुपए किलो में गोबर भी खरीदा जाएगा। आपको बता दें कि फिलहाल Congress महासचिव प्रियंका गांधी वाड्रा ने अपना घोषणा पत्र जारी कर दिया है। Congress के घोषणा पत्र पर आपका क्या मानना है, अपनी राय हमें वीडियो लाइक कर कमेंट बॉक्स में जरूर दें। और बड़ी खबर, बड़बोले विधायक सुरेंद्र सिंह ने भाजपा से दे दिया इस्तीफा, ओम प्रकाश राजभर ने दे दिया साथ आने का न्योता। ये आपको बता दें कि अपने बयानों के लिए चर्चा में रहने वाले विधायक सुरेंद्र सिंह ने भाजपा से इस्तीफा दे दिया है। भाजपा ने उनका टिकट काटकर बलिया की बैरैया सीट से मंत्री आनंद स्वरूप शुक्ला को मैदान में उतार दिया है। आपको बता दें कि लखनऊ से आने के बाद उन्होंने अपने समर्थकों के साथ बैठक की। इसके बाद मीडिया से बातचीत में सुरेंद्र सिंह ने कहा कि उन्होंने भाजपा की प्राथमिक सदस्यता से इस्तीफा दे दिया है। दुआबा की जनता के टिकट पर चुनाव लड़ेंगे और दिल्ली वालों को संदेश देंगे कि जनता का जो दिल जीतता है उसे टिकट की जरूरत नहीं पड़ती है। आपको बता दें कि उन्होंने निर्दलीय चुनाव लड़ने का ऐलान कर दिया है। ओपी राजभर ने बगावत कर चुके भाजपा विधायक सुरेंद्र सिंह को अपनी पार्टी में शामिल होने का न्योता दे दिया है। राजभर ने कहा कि उनसे बोला गया है कि चाहे तो हमारी पार्टी में आ जाएं या फिर samajvaadi party में शामिल हो जाएं, हमारी सरकार आ रही है। राजभर ने कहा कि सुरेंद्र सिंह दावा कर रहे हैं कि बलिया में भाजपा एक भी सीट नहीं जीतेगी। और बड़ी खबर, आजम खान को सुप्रीम कोर्ट से भी नहीं मिली राहत, चुनाव प्रचार करने के लिए अंतरिम जमानत देने से सुप्रीम कोर्ट ने कर दिया साफ इनकार। ये आपको बता दें कि सुप्रीम कोर्ट ने samajvaadi party सांसद और विधानसभा चुनाव लड़ रहे आजम खान को अंतरिम जमानत देने से साफ इनकार कर दिया है। न्यायमूर्ति एल नागेश्वर राव की अध्यक्षता वाली पीठ ने उत्तर प्रदेश सरकार के पूर्व मंत्री आजम खान की चुनाव प्रचार में शामिल होने के लिए अंतरिम जमानत देने की गुहार वाली याचिका खारिज कर दी है। आपको बता दें कि samajvaadi party के वरिष्ठ नेता आजम खान ने जनवरी में अंतरिम जमानत के लिए याचिका दायर की थी। आपको बता दें कि उन पर राज्य में कई आपराधिक मुकदमे दर्ज हैं और वो न्यायिक हिरासत में जेल में बंद हैं। आपको बता दें कि फिलहाल आजम खान ने चुनाव प्रचार करने के लिए सुप्रीम कोर्ट से जमानत की मांग की थी, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने उनकी जमानत अर्जी को खारिज कर दिया है। और बड़ी खबर, शिवपाल यादव का बड़ा ऐलान, बोले अब समाजवादी नहीं रही अपर्णा यादव, Akhilesh yadav के नेतृत्व में फिर बनेगी सपा सरकार। ये आपको बता दें कि यूपी विधानसभा चुनाव को लेकर सभी राजनीतिक पार्टियां जी जान से जुटी हैं। इस बार उत्तर प्रदेश चुनाव मैदान में प्रगतिशील samajvaadi party लोहिया के अध्यक्ष शिवपाल यादव और सपा अध्यक्ष Akhilesh yadav के बीच में सब कुछ ठीक है। आपको बता दें कि बातचीत के दौरान शिवपाल यादव ने कहा कि पूरा परिवार एक है। उन्होंने कहा कि हमने Akhilesh yadav को नेता मान लिया है, तो अब हम चाहते हैं कि Akhilesh yadav के नेतृत्व में उत्तर प्रदेश में सरकार बने। समाजवादी परिवार की बहू अपर्णा यादव के bjp में जाने पर उन्होंने कहा कि अपर्णा यादव की विचारधारा हमसे कभी नहीं मिली, वो शुरू से ही समाजवादी नहीं थी। मेरी उनसे फोन पर बात हुई थी, उनको समझाया था, लेकिन वो नहीं मानी। अपर्णा यादव के प्रतिद्वंदी पार्टी में जाने पर शिवपाल ने कहा हम लोग समाजवादी हैं, वो हमेशा समाजवादी रही हैं, लेकिन अब समाजवादी नहीं हैं। आपको बता दें कि वहीं भाजपा पर निशाना साधते हुए उन्होंने कहा कि bjp वाले बहुत झूठ बोलते हैं। उन्होंने कहा कि अब ये जरूरी हो गया है कि bjp के पांच साल के शासन में पूरे उत्तर प्रदेश की जनता काफी परेशान हुई है। उन्होंने जनता के लिए कोई काम नहीं किया, झूठ बोलकर सिर्फ सपने दिखाए हैं। शिवपाल सिंह यादव ने जनता से अपील की है कि इस बार Akhilesh yadav के समर्थन में वोट करें और Akhilesh yadav को मुख्यमंत्री बनाएं। आपको बता दें कि फिलहाल यूपी का माहौल काफी गर्मा गया है। अब देखना होगा कि किस पार्टी की सरकार बनती है। आपका क्या मानना है, इस बार उत्तर प्रदेश में कौन झंडा गाड़ेगा? अपनी राय हमें वीडियो लाइक कर कमेंट बॉक्स में जरूर दें। बड़ी बड़ी खबर, संयुक्त समाज मोर्चा ने जारी कर दिया घोषणा पत्र, किसानों के लिए पच्चीस पच्चीस हजार रुपए मासिक आय का किया वादा। ये आपको बता दें कि kishan andolan से निकलकर पंजाब विधानसभा चुनाव के लिए संयुक्त समाज मोर्चा बनाने वाले नेताओं ने अपना घोषणा पत्र जारी कर दिया है। संयुक्त समाज मोर्चा ने अपने घोषणा पत्र में किसानों को प्राथमिकता देने का ऐलान किया है। संयुक्त समाज मोर्चा ने किसानों के लिए पच्चीस पच्चीस हजार रुपए मासिक आय और ब्याज मुक्त कर्ज सुनिश्चित करने का वादा किया है। आपको बता दें कि संयुक्त समाज मोर्चा ने भ्रष्टाचार को भी अहम मुद्दा बनाया है। संयुक्त समाज मोर्चा ने यह भी वादा किया है कि अगर 20 फरवरी को होने वाले विधानसभा चुनावों में पंजाब में सत्ता में आते हैं तो नौकरशाहों और नेताओं के भ्रष्टाचार की जांच करने के लिए एक आयोग का गठन किया जाएगा। संयुक्त समाज मोर्चा 22 किसान संघों का राजनीतिक संगठन है, जिसने केंद्र के कृषि कानूनों के खिलाफ आंदोलन में भाग लिया था। संयुक्त समाज मोर्चा ने बलवीर सिंह राजेवाल को अपना मुखिया बनाया है। बलवीर सिंह राजेवाल ने कहा कि उनका मोर्चा किसान परिवार के लिए हर माह पच्चीस पच्चीस हजार रुपए की आय सुनिश्चित करने का प्रयास करेगा। आपको बता दें कि संयुक्त समाज मोर्चा ने पंजाब विधानसभा चुनाव के लिए गुरनाम सिंह चढ़ूनी की संयुक्त संघर्ष पार्टी के साथ गठबंधन किया है। संयुक्त समाज मोर्चा ने 102 सीटों पर अपने उम्मीदवार उतारे हैं, जिसमें से 10 उम्मीदवार गुरनाम सिंह चढ़ूनी की पार्टी के हैं। और बड़ी खबर, पंजाब चुनाव के लिए bjp गठबंधन ने जारी किया घोषणा पत्र। ये आपको बता दें कि भाजपा और उसके सहयोगी दलों पंजाब लोक Congress तथा शिरोमणि अकाली दल ने 20 फरवरी को होने वाले पंजाब विधानसभा चुनाव के लिए अपना 11 सूत्रीय संकल्प पत्र जारी कर दिया है। खासतौर पर ग्रामीण क्षेत्रों के लिए जारी इस संकल्प पत्र में जैविक एवं संसाधरणीय खेती के लिए 5000 करोड़ रुपए का बजट आवंटित करने, घटते जल स्तर पर काबू पाने के लिए मुफ्त वर्षा जल संचयन इकाई बनाने और संबद्ध कृषि क्षेत्रों को बढ़ावा देने का वादा किया है। भाजपा और उसके सहयोगी दलों ने गांव में खेलों को बढ़ावा देने की वकालत करते हुए राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय स्पर्धाओं में पदक जीतने वाले खिलाड़ियों को हरियाणा की तर्ज पर नकद पुरस्कार देने का भी वादा किया है। संकल्प पत्र केंद्रीय मंत्री एवं भाजपा में भाजपा के चुनाव प्रभारी गजेंद्र सिंह शेखावत, शिरोमणि अकाली दल संयुक्त प्रमुख सुखदेव सिंह ढींडसा और भाजपा नेता हरजीत सिंह ग्रेवाल व सुभाष शर्मा ने जारी किया। पंजाब में भाजपा पूर्व मुख्यमंत्री अमरिंदर सिंह के नेतृत्व वाली पीएलसी और शिरोमणि अकाली दल संयुक्त के साथ मिलकर चुनाव लड़ रही है। गठबंधन ने 5 एकड़ से कम भूमि वाले किसानों के लिए कर्जा माफ, फलों, सब्जियों, दालों और तिलहन के लिए न्यूनतम समर्थन मूल्य, ग्रामीण भूमिहीन किसानों के लिए एक एक लाख एकड़ सामालात भूमि और प्रधानमंत्री किसान सम्मान योजना के तहत हर भूमिहीन किसान को छह छह हजार रुपए की सालाना आर्थिक मदद देने की घोषणा कर दी है। आपको बता दें कि चंडीगढ़ में संवाददाताओं से बातचीत में शेखावत ने कहा कि अगर पंजाब में भाजपा, पीएलसी, शिरोमणि अकाली दल संयुक्त गठबंधन सत्ता में आता है तो जैविक और संसाधरणीय खेती के लिए 5000 करोड़ रुपए का सालाना बजट पारित किया जाएगा। उन्होंने कहा कि नहरों पर सोलर ट्यूबवेल और सोलर पैनल लगाने के लिए किसानों को सब्सिडी दी जाएगी। केंद्रीय मंत्री ने यह भी कहा कि राज्य के विभिन्न क्षेत्रों की महत्वपूर्ण पारंपरिक बीज किस्मों के भंडारण एवं संरक्षण के लिए बीज बैंक स्थापित किए जाएंगे। आपको बता दें कि फिलहाल यूपी के बाद को bjp ने अब पंजाब में भी घोषणा पत्र जारी कर दिया है। और बड़ी खबर, सुपर मार्केट में शराब बेचने के खिलाफ 14 फरवरी से आमरण अनशन करेंगे अन्ना हजारे। ये आपको बता दें कि महाराष्ट्र में राज्य सरकार द्वारा सुपर मार्केट में वाइन बेचने का फैसला किया है। इस फैसले की कई लोग आलोचना कर रहे हैं। गांधीवादी अन्ना हजारे ने भी इस फैसले पर नाराजगी जताई है। अन्ना हजारे ने किराना दुकानों से शराब की बिक्री की अनुमति देने के फैसले के खिलाफ अनिश्चितकालीन अनशन का आह्वान किया है। अन्ना हजारे ने इस संबंध में मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे को पत्र लिखा है। मुख्यमंत्री ठाकरे को लिखी चिट्ठी में उन्होंने संकेत दिया है कि वो 14 फरवरी से आमरण अनशन करेंगे। चिट्ठी में कहा गया है कि रालेगण सिद्धि स्थित यादव बाबा मंदिर में 14 फरवरी से आमरण अनशन शुरू होगा। आपको बता दें कि महाराष्ट्र सरकार ने सुपर मार्केट में शराब बेचने का फैसला किया है, जिसके खिलाफ अन्ना हजारे अब 14 फरवरी से आमरण अनशन शुरू करेंगे। और बड़ी खबर, सर्वे में हुआ बड़ा खुलासा, यूपी में एक बार फिर योगी सरकार, सपा गठबंधन बहुत पीछे। जी आपको बता दें कि उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव को लेकर जी मीडिया और डिजाइन बॉक्स ने देश का अब तक का सबसे बड़ा ओपिनियन पोल किया है। इस सर्वे का सैंपल साइज 11 लाख है, यानी जी मीडिया और डिजाइन बॉक्स ने 11 लाख लोगों से यूपी चुनाव 2022 को लेकर तमाम मुद्दों पर फीडबैक लिया है। एक एक सीट का विस्तृत और गहराई से सर्वे किया गया है। आपको बता दें कि यह सिर्फ ओपिनियन पोल है जिसमें उत्तर प्रदेश के 11 लाख लोगों की राय शामिल की गई है। चुनाव में जनता की राय सर्वोपरि होती है। इस ओपिनियन पोल को किसी भी प्रकार से चुनाव को प्रभावित करने की कोशिश ना समझा जाए। ये सर्वे 19 जनवरी 2022 को जी उत्तर प्रदेश उत्तराखंड के चैनल पर प्रसारित हुआ था। अब यूपी चुनाव 2022 को लेकर जी मीडिया और डिजाइन बॉक्स के सर्वे की बात करें तो इसमें राज्य में एक बार फिर योगी सरकार की वापसी होती दिख रही है। सर्वे के मुताबिक Akhilesh yadav के नेतृत्व में samajvaadi party गठबंधन 2017 के मुकाबले 2022 में बेहतर प्रदर्शन जरूर करता दिखाई पड़ रहा है, लेकिन बहुमत के आंकड़े से बहुत दूर रह जाएगा। आपको बता दें कि इस सर्वे में भाजपा अपने 2017 के प्रचंड बहुमत को तो हासिल नहीं करती दिख रही, लेकिन पूर्ण बहुमत की सरकार बना रही है। वैसे आपका क्या मानना है, इस बार उत्तर प्रदेश में किसकी सरकार बनेगी? अपनी राय हमें वीडियो लाइक कर कमेंट बॉक्स में जरूर दें। ये थी अब तक की बेहद बड़ी खबरें। यदि आप भी चाहते हैं कि भारत जल्द से जल्द कोविड मुक्त हो जाए तो इस वीडियो को लाइक कर अपनी राय हमें कमेंट बॉक्स में जरूर दें। यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर घंटी बटन जरूर दबा दें। जल्दी मिलते हैं बड़ी अपडेट के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।